आइए चलो बच्चों फटाफट से रिवाइज करते हैं chapter number 6 Rural Development। काफ़ी इजी चैप्टर है, काफ़ी इंटरेस्टिंग चैप्टर है, तो मज़ा आएगा इसको पढ़ने में। तो बच्चों ज़्यादा इसमें टॉपिक नहीं है, आपको देखो सात आठ टॉपिक्स हैं जो हमको डिटेल में पढ़ने हैं। ओके बच्चों, सबसे पहले यहाँ पर उन्होंने रूरल सेक्टर के बारे में बात करी कि रूरल सेक्टर में सबसे ज़्यादा मेन सोर्स क्या है काम करने का, वो है आपका एग्रीकल्चर सेक्टर। तो वन मार्क में यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि main source of livelihood in rural sector क्या है, तो आप क्या बोलेंगे यहाँ पर एग्रीकल्चर। ओके, अब एक सवाल आता है यहाँ पर, सवाल क्या आता है कि सर Rural Development को हम इतनी इंपॉर्टेंस के संग क्यों देखते हैं जबकि हमारे आसपास शहर जो हैं बहुत ज़्यादा ग्रो कर रहे हैं, वहाँ पे इंडस्ट्रीज़ हैं और मॉडर्न टेक्नोलॉजी है, तो why we are giving such importance to rural development, हम Rural Development को इतनी इंपॉर्टेंस क्यों देते हैं? तो इसके बच्चों काफ़ी रीजंस हैं, जो एक बार रीज़न फटाफट से एक बार हम देख लेते हैं। पहला रीज़न क्या है कि इंडिया के अंदर आज भी two third of the population, एक मिनट रुकना, हाँ, इंडिया के अंदर आज भी two third of the population बच्चों किस पर बेस्ड है, एग्रीकल्चर पर बेस्ड है। और दूसरा one fourth of the rural India अभी भी पॉवर्टी में रहता है, इसलिए हमको Rural Development करने को ज़्यादा ध्यान देना चाहिए रादर देन सिटीज़ ग्रो हो रही है उनको ओ ग्रो करना। तो ध्यान रखना हमको रूरल इंडिया को ग्रो क्यों करना है। पहला, आज भी two third of the population क्या पर रहती है, रूरल एरिया में रहती है, और सेकेंडली वन फोर्थ पॉपुलेशन अभी भी उसकी क्या है, पुअर है। ओके, अब एक सवाल आता है सर Rural Development क्या है? तो बच्चों Rural Development क्या है और वो क्यों करना चाहिए, वो कौन-कौन से चैलेंजेस हैं हमको Rural Development को फेस करने के लिए, या हमको क्या करना चाहिए, क्या इनिशिएटिव लेना चाहिए रूरल को डेवलप करने के लिए। तो सिंपल सा Rural Development डेफिनेशन क्या बोलती है कि हमको वो एरिया को डेवलप करना है, I repeat, हमको वो एरिया को डेवलप करना है जो कि पीछे रह रहे हैं, that are lagging behind in the overall development of the village economy. जो एरिया विलेज इकोनॉमी में पीछे रह रहा है उस एरिया को डेवलप करने को हम क्या बुलाते हैं, Rural Development बुलाते हैं। ये डेफिनेशन एक बार याद कर लेना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ सकती है, ठीक है। अच्छा, अब इसके बाद आता है सर रूरल को डेवलप करने के लिए हमारे सामने चैलेंजेस क्या है या फिर हमको क्या इनिशिएटिव लेनी चाहिए रूरल को डेवलप करने के लिए। तो सबसे पहले बच्चों हमको क्या करना है, ह्यूमन रिसोर्स को डेवलपमेंट करना है। और ह्यूमन रिसोर्स को डेवलप करने के लिए हमारे पास दो तरीके हैं, उनको पढ़ाओ और उनको ठीक रखो, मतलब ये उनको लिटरेट करो और उनकी जो हेल्थ है उस पर फोकस करो। दूसरा लैंड रिफॉर्म्स, मतलब अभी भी बहुत मेजोरिटी ऑफ द लैंड जो है बड़े फार्मर्स के पास होता है, स्मॉल फार्मर्स के पास या तो लैंड होता नहीं है या फिर उनके पास बेकार लैंड होता है जिस पर प्रोडक्शन वो कर नहीं पाते। तीसरा, जो भी हमारे पास रिसोर्सेज हैं उनको प्रोडक्टिव, जो भी रिसोर्सेज हैं जिनसे हम काम कर सकते हैं उसको डेवलप करना, उसको डेवलप करेंगे तो उससे आगे बात बढ़ पाएगी। जो फोर्थ हमको ध्यान देना है वो किस पर ध्यान देना है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट पे ध्यान देना है, जिसके अंदर रूरल एरिया में इलेक्ट्रिसिटी, इरिगेशन, क्रेडिट मतलब लोन वगैरह, मार्केटिंग मतलब उनके प्रोडक्ट को मार्केट में बेच पाए, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी, ये सारी चीज़ें हमको उनकी प्रोवाइड करनी पड़ेगी। और लास्ट जो यहाँ पर दे रखा है वो क्या है कि हमको वहाँ के एज, वहाँ के लोगों को पॉवर्टी से बाहर निकालना पड़ेगा। और हमको वहाँ के लोगों को पॉवर्टी से बाहर निकालेंगे, वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी होगी तो रूरल अपने आप ही डेवलप हो जाएगा। तो these are the five challenges और ये कह लो ये फाइव इनिशिएटिव जो हमको Rural Development को करने के लिए चाहिए होते हैं।
तो बच्चों आई होप आपको समझ में आ गया हो। यहाँ से तीन क्वेश्चन बने हमारे पास कि लाइवलीहुड का सेक्टर क्या है, वो हमने बोल दिया एग्रीकल्चर। क्यों हम पढ़ रहे हैं, इतनी इंपॉर्टेंस क्यों देनी है Rural Development को, तो रीजन दे दिया, 2/3 पॉपुलेशन अभी भी यही है, 1/4 पॉपुलेशन अभी पुअर है, और चैलेंज वगैरह का ये हमने पढ़ लिया। अब बच्चों बात करते हैं यहाँ पे रीजंस फॉर Rural Development. तो बच्चों रीजंस फॉर Rural Development तो क्यों कर रहे हैं, इसके पीछे क्या कारण है। तो सबसे पहला क्या है कि जीडीपी जो कंट्रीब्यूशन है बच्चों वो कम हो चुका है, काफ़ी कम हो चुका है। इसके अलावा जो यहाँ पे देखो इन्होंने जो ग्रोथ रेट है बच्चों वो भी कम हुई। यहाँ पे क्या बोलना है, जीडीपी कम हो चुका है, जीडीपी कंट्रीब्यूशन कम हो गया है। यहाँ पे आपको क्या बोलना है कि ग्रोथ रेट बहुत ज़्यादा कम हो चुका है। इसके अलावा जो जीवीए ग्रोथ रेट है बच्चों एग्रीकल्चर सेक्टर की, वो भी बहुत ज़्यादा क्या हो गई है, कम हो गई है। और पब्लिक इन्वेस्टमेंट है बच्चों वो भी बहुत ज़्यादा कम हो गई। मतलब इन शॉर्ट आपको सारे नेगेटिव पॉइंट्स लिखने हैं। जीडीपी कम हो गया, इसके अलावा एग्रीकल्चर की ग्रोथ रेट कम हो गई, एग्रीकल्चर का जो प्रोडक्शन हो रहा है बच्चों वो बहुत कम हो गया, और जो पब्लिक इन्वेस्टमेंट है बच्चों वो भी क्या हो गई, बहुत ही कम हो गई। अच्छा, अब इसको इसको ठीक करने के लिए क्या करा हमने, पहला स्टेप लिया क्रेडिट वाला। तो इस टॉपिक के अंदर हम क्रेडिट के बारे में पढ़ना है 6.3 के अंदर, और 6.4 के अंदर हम किसके बारे में बात करने वाले हैं, एग्रीकल्चर मार्केटिंग सिस्टम के बारे में बात करने वाले हैं। आप बच्चों सबसे पहले बात करते हैं क्रेडिट के बारे में। क्रेडिट का मतलब होता है लोन देना, उधार देना। तो सबसे पहले बात करते हैं कि importance of credit in rural development की क्यों करना चाहिए, क्या ज़रूरी है लोन वगैरह प्रोवाइड करना। तो सबसे पहले क्या होता है कि आपको कैपिटल टाइम टू टाइम लगानी पड़ती है, क्यों, जिससे आप हायर प्रोडक्टिविटी कर पाओ। जैसे बिजनेस के अंदर कैपिटल लगानी पड़ती है, वैसे ही फार्मिंग के अंदर, एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर टाइम टू टाइम क्या लगानी पड़ती है, कैपिटल को लगाना पड़ता है। दूसरा जो उन्होंने पॉइंट दे रखा है वो है जेस्टेशन पीरियड। मतलब ये आज आपने क्रॉप को सो किया, बो किया और हार्वेस्ट होने में एक महीना, दो महीना, चार महीना लग जाता है। तो उसके दौरान आपके जो फैमिली एक्सपेंसेस होते हैं वो खर्च करने के लिए क्या चाहिए होता है, आपको पैसा चाहिए होता है। तीसरा, जो मनी लेंडर्स हैं, जो ट्रेडर्स हैं, उन्होंने स्मॉल फार्मर्स को एक्सप्लॉइट किया गया, उनसे हाई इंटरेस्ट चार्ज करते हैं और मैनिपुलेशन अकाउंट करते हैं। तो इसलिए इनफॉर्मल सोर्स से क्रेडिट लेने से अच्छा है किससे ले लो, फॉर्मल क्रेडिट से लोन ले लो। तो these are the major issues या ये these are the major points that highlights the importance of credit in rural development. अच्छा बच्चों, उसके लिए गवर्नमेंट ने क्या किया, तो गवर्नमेंट ने सबसे पहले बच्चों नाबार्ड सेटअप किया। तो नाबार्ड की फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है और ईयर भी इंपॉर्टेंट है, ये 1982 में आया था। ये क्या है बच्चों, एपेक्स बॉडी है। एपेक्स बॉडी का मतलब होता है हाईएस्ट बॉडी और रूरल फाइनेंसिंग के अंदर, जो किस पर बेस होता है, जो ये रूरल फाइनेंसिंग सिस्टम को ध्यान रखता है। अच्छा बच्चों, यहाँ पर बात क्लियर हो गई। इसके बाद एक पॉइंट आता है कि सर यहाँ पर इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर क्या है रूरल बैंकिंग का। तो सबसे पहले आता है हमारा नाबार्ड, उसके बाद आते हैं हमारे commercial banks, regional rural banks, cooperative banks, land development bank. तो नाम पता होने चाहिए, रटने की जरूरत नहीं है, लेकिन हाँ नाम सारे पता होने चाहिए आपको। ओके, इसके बाद बच्चों आता है कि हाँ भाई माइक्रो क्रेडिट, माइक्रो क्रेडिट का मतलब क्या होता है, जो छोटे-छोटे हम लोन देते हैं उसका रोल क्या है हमारी क्रेडिट रिक्वायरमेंट को पुअर को सेटल करने में। माइक्रो क्रेडिट का मतलब क्या होता है, जो हम छोटे लोन बांटते हैं, स्मॉल लोन बांटते हैं, बैंक तो बड़े लोन देता है, जो हम स्मॉल लोन देते हैं वो किस में देते हैं। तो बच्चों सबसे पहले हमको यहाँ पर बात करनी है किसके बारे में, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स के बारे में बात करनी है, जिसको हम शॉर्ट में क्या बुलाते हैं, एस एच जीज बुलाते हैं। तो जो फार्मर्स होते हैं वो डायरेक्टली बैंक के पास नहीं जा पाते, तो हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर, हम यहाँ पर एस एच जीज के बारे में बात जा रहे हैं, जो कि क्या करते हैं, फॉर्मल क्रेडिट सिस्टम में जो कमियां हैं उनको पूरी करते हैं। क्यों कमियां पूरी करते हैं, क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा आपको पेपर वर्क करना पड़ता है, आपको कोलेटरल सिक्योरिटी वगैरह देनी पड़ती है जो फार्मर्स के पास नहीं होती है, जो फार्मर्स के संग फुली इंटीग्रेट अभी तक नहीं हो पाई है। तो जो स्मॉल हेल्प ग्रुप्स हैं वो फार्मर्स के संग, उनके मैकेनिज्म के संग फुली इंटीग्रेट हो गए हैं। और दूसरा क्या है कि यहाँ पर आपको स्मॉल कंट्रीब्यूशन में मेंबर बन जाता है, मतलब एक सोसाइटी बन जाती है और क्या कहते हैं कोऑपरेटिव सोसाइटी बन जाती है, जिसके अंदर आप स्मॉल अमाउंट डालो, आप क्या बन जाते हो, सोसाइटी का मेंबर बन जाते हो, उस ग्रुप का मेंबर बन जाते हो, और आपको जिसको ज़रूरत होती है उसको लोन दे दिया जाता है। और लोन रिपेमेंट करने का सिस्टम भी बड़ा ही सिंपल होता है कि आप या तो बड़े आराम से लोन दोगे और जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा वो भी काफ़ी कम होगा या फिर रीजनेबल होगा। एक बच्चों उन्होंने एग्जांपल दे रखा है सी I S F का, इसका फुल फॉर्म आप याद कर लेना, community, community investment support fund. तो इन्होंने एक क्या कर रखा है, एक क्या कहते हैं ग्रुप बना रखा है जिसके अंदर कंट्रीब्यूट करते हैं जो कि सेल्फ एम्प्लॉयमेंट को प्रमोट करता है। और बच्चों ये माइक वुमेन के एम्पावरमेंट भी काम करते हैं। तो बच्चों क्वेश्चन आता है तो आपको ये पॉइंट लिखना है। पहला पॉइंट क्या लिखना है आपको, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स जो है वो रूरल इकोनॉमी के संग क्या हो गया है, इंक्लाइंड हो गया है, एसोसिएट हो गया है, इंटीग्रेट हो गया है, और जो फॉर्मल सिस्टम के जो गैप्स है उनको पूरा करता है। दूसरे में आपको क्या लिखना है कि यहाँ पर स्मॉल ग्रुप में मेंबर बनना बड़ा आसान है, स्मॉल कंट्रीब्यूशन दो, नीडी मेंबर को लोन मिल जाता है और रीजनेबल रेट ऑफ इंटरेस्ट में मिल जाता है और ईजी रीपेमेंट हो जाती है। ओके, अब बच्चों बात करना है रूरल बैंकिंग के फायदे क्या रहे, नुकसान क्या रहे, क्रिटिकल अप्रेजल। तो सबसे पहले आपको क्या बताना है कि फायदे क्या रहे। फायदे में क्या होगा कि आप क्या बोलोगे, लोन देने से क्या हुआ, एक तो प्रोडक्शन इंक्रीज हुआ, लोगों की इनकम इंक्रीज हुई और एम्प्लॉयमेंट जनरेट हुआ। तो आउटपुट इंक्रीज हुआ, इनकम जनरेट हुई, एम्प्लॉयमेंट जनरेट हुआ। दूसरा, फार्मर्स को क्या मिल गया, लोन मिल गया बैंकिंग सिस्टम से। और तीसरा, फूड सिक्योरिटी होगी, मतलब हमने प्रोडक्शन इतना कर लिया कि हमारे पास अब इतना फूड स्टॉक है कि हमारे पास अब अच्छा खासा बफर स्टॉक है, जो अच्छा खासा सफिशिएंट स्टॉक हमारे पास पड़ा हुआ है। अब नेगेटिव पॉइंट्स क्या हो गए बच्चों, नेगेटिव पॉइंट क्या हो गए कि हम डिपॉजिट मोबिलाइजेशन को क्या कर पाए, डेवलप नहीं कर पाए। सर ये डिपॉजिट मोबिलाइजेशन का मतलब क्या होता है कि हमने पैसा तो ले लिया फार्मर से, कंट्रीब्यूट तो करा लिया, मतलब सेविंग अकाउंट में पैसा तो आ गया, लेकिन जिसको लोन देना चाहिए था, जिस ठीक किसी करेक्ट पर्सन को लोन देना चाहिए था, वो हम उसको लोन नहीं दे पाए, या फिर ये कह लो हम लोन को रिकवरी नहीं कर पाए। और दूसरा जो डिफॉल्ट रेट था वो काफ़ी ज़्यादा हो गया था। तो बच्चों ध्यान रखना, रूरल बैंकिंग के फायदा है तो सबसे पहले क्या बताना है, लोगों को लोन मिला। अब लोगों को पहला, पहला पॉइंट क्या है, लोगों को लोन मिलना स्टार्ट हो गया अलग अलग तरीके के।
उससे क्या हुआ कि हमारा आउटपुट इंक्रीज हो गया, उससे हमारी इनकम इंक्रीज हो गई, उससे हमारा एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज हो गया, और उससे क्या हो गया, उससे हमारा बफर स्टॉक हो गया। तो पहला पॉइंट आप ये लिख सकते हो, दूसरा पॉइंट आप ये लिख सकते हो, तीसरा पॉइंट आप ये लिख सकते हो। इससे क्या होगा, आपका एक फ्रीक्वेंसी बन जाएगी। पहला लोन मिल गया, दूसरा आउटपुट इनकम एम्प्लॉयमेंट बढ़ गया, और तीसरा उससे हम बफर स्टॉक क्रिएट कर पाए। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर आप जो नेगेटिव पॉइंट में आप क्या लिख सकते हो कि हाँ भाई डिपॉजिट मोबिलाइजेशन नहीं कर पाए, सही बंदों को हमने लोन नहीं दिया और डिफॉल्ट रेट्स जो थे वो काफ़ी हाई हो गए। आई होप बच्चों ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। इसके बाद बच्चों जनधन योजना पर भी एक बार क्वेश्चन आ चुका है। जनधन योजना में Rural Development में काफ़ी हेल्प किया है, इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कीजिए। तो सबसे पहले आपको बताना है कि हाँ भाई गवर्नमेंट ने क्या किया था, रूरल डेवलपमेंट करने के लिए जनधन योजना लेकर आए थे, जिसके अंदर लोगों को एनकरेज किया गया था कि वो क्या ओपन करे, बैंक अकाउंट ओपन करे। अब इन बैंक अकाउंट ओपन करने के लिए उनको लालच दिया गया था। पहला लालच क्या दिया गया था कि आपको बैंक में एक रुपया भी मिनिमम रखने की जरूरत नहीं है। जैसे आप नॉर्मल बैंकिंग के पास जाते हैं, आपको पाँच सौ रुपये या हज़ार रुपये, फाइव हंड्रेड या वन थाउजेंड रुपीज़ या टू थाउजेंड रुपीज़ या फाइव थाउजेंड रुपीज़ मिनिमम बैलेंस रखना पड़ता है। तो यहाँ पर उन्होंने बोला कि नहीं, आपको बिल्कुल मेंटेन करने की जरूरत नहीं, you just need to open a bank account. दूसरा, इन्होंने वन टू टू लाख का क्या दे दिया, इंश्योरेंस दे दिया, और ऊपर से इन्होंने लोन भी दे दिया, फ्री में लोन दे दिया, टेन थाउजेंड का ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी दे दी। और उनको ये बोला गया कि आपकी जो भी पेंशन आएगी या जो भी गवर्नमेंट का पेमेंट आएगा वो सीधा इन्हीं अकाउंट में आएगी। तो मतलब सीधा फायदा किसको दिया जा रहा है, फार्मर्स को दिया जा रहा है। इसके अलावा लोगों के अंदर सेविंग हैबिट को प्रमोट कर दिया गया। सेविंग हैबिट को प्रमोट करने से क्या हो गया, लोगों बैंकिंग एरिया के अंदर जो था वो पैसा बहुत ज़्यादा आ गया। कितना पैसा आ गया, अराउंड वन लाख फोर्टी थाउजेंड करोड़। तो बच्चों पहले आप क्या लिखोगे कि एनकरेज किया गया। एनकरेज क्यों किया गया, क्योंकि मिनिमम बैलेंस रखने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा क्या हुआ, इनको इंश्योरेंस दे दिया गया, उनको लोन की फैसिलिटी दे दी गई, ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी दे दी गई। गवर्नमेंट ने बोला जो भी पेंशन की स्कीम देगा वो इसी के अंदर डालेंगे। और इसके अलावा सेविंग हैबिट प्रमोट हो गई। चलो अब आगे बात करते हैं। तो बच्चों हमने बात कर ली कि रूरल सिस्टम को क्रेडिट से कैसे सुधारा गया। अब बच्चों बात करते हैं मार्केटिंग से कैसे सुधारा गया। तो सबसे पहले बच्चों बात करते हैं सर ये एग्रीकल्चर मार्केटिंग होती क्या है। तो बच्चों एग्रीकल्चर मार्केटिंग बड़ी सिंपल सी चीज़ है कि आपको क्या करना है, जो भी आपने सामान बनाया है उसको असेंबल करना है, जो भी प्रोडक्शन हुआ है उसे स्टोर करना है, उसे प्रोसेस करना है। पहली लाइन का है A S P, assembling storage processing. फिर आता है ट्रांसपोर्टेशन पैकेजिंग ग्रेडिंग, तो फिर क्या आता है आपका T P G, transportation packaging grading and distribution. ठीक है बच्चों, ओके। तो ये कर रहे हो जिससे आप कमोडिटीज को पूरे इंडिया भर में पहुंचा पाओ। तो what you are doing, you are doing assembling, storage, processing, transportation, आपका पैकेजिंग, ग्रेडिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन, जिससे आपका जो एग्रीकल्चर प्रोडक्शन है, जो कमोडिटीज है, पूरे इंडिया में जा पाए। अब एक सवाल आता है सर यहाँ पर इंडिया में गवर्नमेंट को इंटरफेयर करने की ज़रूरत क्यों पड़ गई? यहाँ पर Rural Development को करने में, मार्केटिंग सिस्टम में गवर्नमेंट को इंटरफेयर करने की ज़रूरत क्यों पड़ गई? तो सबसे पहला क्या है, जो फार्मर्स अपना प्रोडक्शन सेल करने के लिए आता है तो वो क्या करते हैं, जो वेट होता है उसको फॉल्ट कर देते हैं, मतलब गलत कर देते हैं, और जो उनके जो accounts है वो मैनिपुलेट कर देते हैं। दूसरा, फार्मर्स को फोर्स किया जाता है कि वो लो प्राइजेस पर क्या करें, सेल करे, मार्केट प्राइस से कम में प्राइस सेल करे, जिससे फार्मर को लॉस होता है। जो प्राइवेट मनी, जो लैंडर्स होते हैं, जो ट्रेडर्स होते हैं, उनको फ़ायदा बहुत ज़्यादा हो जाता है। और तीसरा, उनके पास स्टोरेज फैसिलिटी नहीं थी, और स्टोरेज फैसिलिटी ना होने की वजह से टेन परसेंट उनका जो सामान होता था वो हमेशा क्या हो जाता था, ख़राब हो जाता था। तो इस वजह से गवर्नमेंट को इंटरफेयर करना पड़ गया। पहला फॉल्टी वेइंग, दूसरा लो प्राइस से सेल करना, तीसरा वेस्टेज। ओके, अब आता थी कि सर बच्चों गवर्नमेंट ने क्या स्टेप्स उठाए। I repeat, government ने क्या स्टेप्स उठाए। तो सबसे पहले गवर्नमेंट ने क्या किया, रेगुलेशंस लेकर आए, मतलब रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए, जिससे क्या हुआ कि वो मार्केटिंग कंडीशंस को क्या कर सके, ट्रांसपेरेंट कर सके, सबको पता हो। दूसरा उन्होंने क्या किया, इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज़ को क्या किया, डेवलप किया, जैसे कि road, railways, warehouse, godowns, cold storage, processing unit, ठीक है। तीसरा उन्होंने कोऑपरेटिव मार्केटिंग को बढ़ावा दिया। कोऑपरेटिव मार्केटिंग का मतलब क्या होता है, सारे फार्मर्स मिलकर एक सोसाइटी बनाएंगे और वो सारा सामान को इकट्ठा करेंगे और उसके बाद जाकर वो as a society, as a single unit जाके मार्केट में बेचेंगे। तो जब एक बहुत बड़ी organisation as a cooperative society market में सामान को बेचने जाती है तो उसको कोई पागल नहीं बना सकता, वो अपनी रीजनेबल प्राइस, मार्केट प्राइस को लेकर जाते हैं। और इसका एग्जाम्पल है आपके सामने अमूल, आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड। तो उन्होंने मिल्क की कोऑपरेटिव बनाई थी, जिससे जाके वो मिल्क की अच्छे खासे प्राइस में चार्ज कर पाते हैं। ओके, और बच्चों पॉलिसी इंस्ट्रूमेंट लेकर आए। बच्चों ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है एग्जाम में कि गवर्नमेंट ने कौन कौन से पॉलिसी इंस्ट्रूमेंट लेकर आए जिससे वो एग्रीकल्चर मार्केटिंग को इंप्रूव कर पाए। तो पहला क्या है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस। हम फार्मर्स को मिनिमम सपोर्ट प्राइस देंगे कि आपसे कम से कम इतने प्राइस पे खरीदा जाएगा। तीसरा, दूसरा क्या होता है, buffer stock of wheat and rice. मतलब ये कि गवर्नमेंट ने क्या बोला कि हाँ भाई हम बफर स्टॉक क्रिएट करेंगे। बफर स्टॉक का मतलब क्या होता है, जो एक्सेस प्रोडक्शन होता है गवर्नमेंट अपने पास संभाल के रखती है कि in the time of emergency उसको यूज करेंगे। और तीसरा, हम फूड ग्रेन्स का डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे थ्रू पीडीएस। पीडीएस का मतलब होता है public distribution system. I repeat, क्या होता है पीडीएस का फुल फॉर्म लिख लेना, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। स्पेलिंग मत जाना, फीलिंग पर जाना, ठीक है। इससे क्या होगा, ये इसलिए हमने क्यों किया, जिससे हम लोगों की इनकम को, फार्मर्स की इनकम को प्रोटेक्ट कर सके और फार्मर्स को ही सस्ते दामों पे सारा सामान प्रोवाइड कर सकें। तो these were the step that were taken by government. पहला, उन्होंने रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए। दूसरा, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया। तीसरा, कोऑपरेटिव मार्केटिंग को प्रमोट किया। चौथा, पॉलिसी इंस्ट्रूमेंट लेकर आए। ओके, अब बच्चों बात करते हैं कि ये जो गवर्नमेंट ने जो स्टेप्स लिए, क्या इसका कुछ फ़ायदा हुआ, क्या कुछ ड्रॉबैक्स हैं, क्या कुछ सजेशंस हैं। तो सबसे पहला बच्चा रूल्स एंड रेगुलेशंस लेकर आए, लेकिन अभी भी ट्वेंटी सेवन थाउजेंड जो हमारे रूरल मार्केट है उनको अभी डेवलप करने की ज़रूरत है। इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी अभी भी क्या थोड़ी सी इनएडिक्वेट है, ज़रूरत है। कोऑपरेटिव मार्केटिंग, कोऑपरेटिव मार्केटिंग जो है बच्चों क्या है कि सबको उसका फ़ायदा नहीं मिल पाया। क्या लिखा हुआ है, क्यों? क्योंकि इनएडिक्वेट कवरेज ऑफ फार्मर्स, मतलब हर एक फार्मर उस सोसाइटी का पार्ट नहीं बन पाया। जो फार्मर सोसाइटी का पार्ट बन गया था उसमें तो मज़ा आ गया, और जो फार्मर का जो पार्ट नहीं बन पाया उसको कुछ नहीं कर पाया, ठीक है। और प्लस उस मार्केटिंग एजेंसी का और मार्केटिंग कोऑपरेटिव का मतलब ये ये हमारी कोऑपरेटिव सोसाइटी है और ये मार्केट है। तो यहाँ से यहाँ तक बेचने के लिए और ख़रीदने के लिए जो लिंक होता है वो प्रॉपर लिंक नहीं था, पैसों का मैनेजमेंट नहीं था, तो थोड़ी सी प्रॉब्लम यहाँ पर हो गई। प्लस गवर्नमेंट ने कितने भी पॉलिसी इंस्ट्रूमेंट लेकर आ गए, लेकिन अभी भी प्राइवेट ट्रेडर्स का या प्राइवेट मनी लेंडर्स का इसके अंदर अभी भी क्या है, डोमिनेंस है। तो इस वजह से गवर्नमेंट को अभी भी इसके अंदर इंटरफेयर करना पड़ रहा है। क्या ये आपको चीज़ क्लियर हो गई? ओके। तो बच्चों यहाँ पर हमने बात करी एग्रीकल्चर मार्केटिंग क्या होती है, डेफिनेशन पूछी जा सकती है, इंपॉर्टेंट है, लिख देता हूं मैं। इसके अलावा गवर्नमेंट स्टेप्स, गवर्नमेंट को इंटरफेयर क्यों करना चाहिए, गवर्नमेंट ने इंटरफेयर करने के लिए क्या किया, फायदा रहा कि नहीं रहा। अच्छा, अब बच्चों एक आता है हमारे ऑल्टरनेटिव मार्केटिंग चैनल। तो गवर्नमेंट दो तरीके से अपना वो क्या कहते हैं, प्रमोट करती है किसको, एग्रीकल्चर मार्केटिंग को। एक होता है डायरेक्ट सेलिंग और एक होता है इनडायरेक्ट सेलिंग। डायरेक्ट सेलिंग आपको पता होना चाहिए कि जो फार्मर्स होते हैं डायरेक्टली जाकर सब्जी मंडी में जाकर अपना सामान बेचते हैं। तो बच्चों कुछ एग्जाम्पल दे रखें, उसको आप एक बार याद कर लेना। जैसे अपनी मंडी पंजाब में है, हरियाणा में, राजस्थान है, हदासपुर मंडी पूना में है, रायतू बाजार आपके इसमें है, और उजवा सैंडीज किसमें अंदर आपके तमिलनाडु के अंदर आते हैं। तो बच्चों ये नाम है उजवा सैंडीज। उजवा सैंडीज का तमिल का ट्रांसलेशन है बच्चों फार्मर्स मार्केट। ओके, और इनडायरेक्ट सेलिंग में क्या होता है बच्चों, इनडायरेक्ट सेलिंग बड़ा ही सिंपल है कि फार्मर्स जो हैं, हमारे जो फार्मर्स हैं बच्चों किसको सेल कर रहे हैं, एमएनसी को सेल कर रहे हैं, और एमएनसी पब्लिक में सामान को बेच रही है। तो ये होता है इनडायरेक्ट सेलिंग। और जो एमएनसी होते हैं इनको पहले से ही कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं कि इतने प्राइस पे खरीदेंगे। तो फार्मर्स को सिर्फ फार्मिंग करने की टेंशन होती है, प्राइस की, फ्लक्चुएशन की, सीड्स की कोई टेंशन वगैरह नहीं होती। तो वो लिखा हुआ है, इससे फार्मर्स का जो रिस्क होता है वो रिड्यूस हो जाता है और उनका जो मार्केट है वो बच्चों क्या हो जाता है, एक्सपेंड हो जाता है, वो ज़्यादा लोगों को बेच पाते हैं। यहाँ तक बात आपको समझ में आ गई? ओके। इसके बाद बच्चों यहाँ पे छोटी सी बात बोली थी कि गवर्नमेंट ने तीन कानून जो थे वो पास करे थे 2020 में, लेकिन अल्टीमेटली गवर्नमेंट को वापस लेने पड़ गए क्योंकि बहुत सारे फार्मर्स ने क्या कर दिया था, प्रोटेस्ट कर दिया था, उनको बात समझ में नहीं आई थी। अच्छा बच्चों यहाँ तक बात क्लियर हो गई। पहले देखो, सबसे पहले हमने चैप्टर के अंदर क्या बात करी, सबसे पहले बात करी Rural Development क्या होता है, हमारे कुछ क्या क्या चैलेंजेस या क्या क्या इनिशिएटिव लेने चाहिए। इसके अलावा गवर्नमेंट ने क्या क्या लिया, तो गवर्नमेंट ने पहले क्रेडिट सिस्टम से कैसे इसको इंप्रूव करने की कोशिश करी, दूसरा मार्केटिंग सिस्टम से कैसे इंप्रूव करने की कोशिश करी। अब बच्चों बात करते हैं डाइवर्सिफिकेशन, मतलब ये कि Rural Development को करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है डाइवर्सिफिकेशन। अच्छा, डाइवर्सिफिकेशन का मतलब होता है दूसरे राह पर चले जाना, दूसरे पाथ पर चले जाना। सर मतलब ये या तो क्रॉपिंग पैटर्न चेंज करो, मतलब पहले कुछ और प्रोडक्शन कर रहे थे आप कुछ और प्रोडक्शन करो, जिससे क्या होता है कि आप सिर्फ एक ही प्रोडक्ट पर बेस्ड ना रह जाओ एग्रीकल्चर में। और दूसरा चीज़ ये कि आप एग्रीकल्चर से हट के, फार्म से हट के नॉन फार्म एक्टिविटीज़ में चले जाओ या नॉन एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ में चले जाओ, ठीक है। तो इससे क्या होता है कि आपको एक अच्छी खासी लाइवलीहुड मिल जाती है। तो बच्चों उन्होंने वही यहाँ पर रीजन दे रखे हैं कि why there is a need हाँ बच्चों, why there is a need कि हमको डाइवर्सिफिकेशन करना चाहिए। तो सबसे पहला कि आपसे अगर फार्मिंग पर बेस्ड रहोगे तो काफ़ी ज़्यादा रिस्की हो जाता है। दूसरा, रिस्क कम करने के लिए आपको सस्टेनेबल लाइवलीहुड ऑप्शन मिलते हैं, जिससे कि आप अच्छी खासी इनकम जनरेट कर सकते हो। तीसरा, इन्होंने बोला रबी सीजन के अंदर इरिगेशन फैसिलिटी पूरी नहीं होती है, ठीक है, तो इसलिए रबी सीजन के अंदर आपको एम्प्लॉयमेंट मिलना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। इसके अलावा वही मानून बात बोली है कि यहाँ पर आ, हर वक्त एम्प्लॉयमेंट मिल रहा पॉसिबल नहीं हो पाता है, क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन जो है वो गरीब कर आती है। इसके अलावा एग्रीकल्चर ऑलरेडी ओवर क्राउडेड है, तो इसलिए आपको दूसरे सेक्टर में जाना चाहिए जहाँ पर आप अच्छी खासी इनकम अपनी जनरेट कर सकते हो। क्या ये चीज़ आपको क्लियर हो रही है? ओके। ये बच्चों इन्होंने कुछ लिखा हुआ है कि नॉन फार्म इकोनॉमी कौन कौन से आप किस में जा सकते हो, मतलब ये कि हम बोलते हैं ना नॉन फार्म एक्टिविटी में चले जाओ, नॉन एग्रीकल्चर सेक्टर में चले जाओ, तो बच्चों उसके कुछ एग्जांपल दे रखे हैं, जैसे agro processing industry, food processing industry, industry leather, इसमें जा सकते हो, या फिर आप उसमें जा सकते हो जिसमें अभी भी थोड़ी सी कमी चल रही है, वहाँ पर आप सपोर्ट कर सकते हो, जैसे कि पॉटरी क्राफ्ट और हैंडीक्राफ्ट। ठीक है, यहाँ तक बात आपको समझ में आ रही है? ओके। अब इन्होंने डाइवर्सिफिकेशन करने के लिए तीन चीज़ों के बारे में हमको बताया। एक है एनिमल हस्बेंड्री, दूसरा है फिशरी, तीसरा है हॉर्टिकल्चर। पहले बात करते हैं बच्चों एनिमल हस्बेंड्री के बारे में। सही, एनिमल हस्बेंड्री का मतलब क्या होता है बच्चों, जब आप किसी भी एनिमल को, एग्रीकल्चर एनिमल्स को आप रेस करते हो, उनको बढ़ाते हो, क्यों बढ़ाते हो, मतलब मतलब उनको पैदा करते हो और उनकी रखवाली करते हो और उनका ख्याल रखते हो, क्यों रखते हो, जैसे आप उनका मीट ले सको, फाइबर ले सको, मिल्क ले सको, एग ले सको, कुछ भी ले सको, उसको हम क्या बुलाते हैं बच्चों, एनिमल हस्बेंड्री। इसको हम एग्रीकल्चर का पार्ट मानते हैं। अच्छा सर, ऐसा क्यों एनिमल हस्बेंड्री इंपॉर्टेंट क्यों है? तो बच्चों एनिमल हस्बेंड्री इसलिए इंपॉर्टेंट क्योंकि ये आपको एक तो इनकम अच्छी देता है, आपको फूड भी दे रहा है, आपको ट्रांसपोर्ट करने में हेल्प करता है, फैमिली के लिए न्यूट्रिशन होता है, और बाकी एक्टिविटीज़ से हट के ये काम हो जाते हैं, तो बाकी एक्टिविटीज़ में कोई भी इंटरफेरेंस नहीं होती है। इंडिया के अंदर काफ़ी सारे लोगों को क्या मिल रहा है, सेवेंटी मिलियन, सेवेंटी मिलियन का मतलब होता है सेवन करोड़। तो सेवन करोड़ लोगों को ऑल्टरनेट लाइवलीहुड ऑप्शन इसके अंदर मिल रहा है, इसलिए ये चीज़ इंपॉर्टेंट हो जाती है। ठीक है, और विमेन में इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा काम कर रही हैं। तो एनिमल हस्बेंड्री के अंदर ऑप्शन आया तो आपको क्या लिखना है, पहली बात एनिमल हस्बेंड्री क्या होता है उसकी डेफिनेशन लिखनी है। दूसरा आपको ये बताना है कि जो लाइव स्टॉक होता है वो काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होता है, क्योंकि आपको ये income, food, security, fuel, transportation, आपको ये सब चीज़ें प्रोवाइड करता है। तीसरा, काफ़ी ज़्यादा लोगों को इस यहाँ से एम्प्लॉयमेंट मिल चुका है। तीस चौथा, विमेन भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा काम कर रही हैं। क्लियर हो गया? ओके। अब ये डायग्राम आता है तो डायग्राम के अंदर आप ये बोल सकते हो तो सिक्सटी वन परसेंट पोल्ट्री होता है, या तो चिकन या फिर एग का बिजनेस है, और बाकी धीरे धीरे इसके अंदर आ जाता है। अच्छा, एनिमल हस्बेंड्री के अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आती है बच्चों वो क्या आता है, ऑपरेशन फ्लड। ऑपरेशन फ्लड का मतलब क्या होता है, ये डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है बच्चों, एग्जाम में पूछी जा चुकी है और पूछी जा भी सकती है। तो ऑपरेशन फ्लड का मतलब क्या है, ऑपरेशन फ्लड पहले बात किससे रिलेटेड है, मिल्क से रिलेटेड है बच्चों। इसको हम वाइट रेवोल्यूशन भी कह देते हैं। वाइट रेवोल्यूशन मतलब मिल्क से रिलेटेड होता है। चलो अच्छा, अब बच्चों ऑपरेशन फ्लड का मतलब क्या होता है, जहाँ पे सारे फार्मर्स जो होते हैं उन वो मिल्क प्रोडक्शन को इकट्ठा करते हैं उसको प्रोसेस करते हैं और मार्केट में इकट्ठा जाकर बेचते हैं, जिससे वो एक अच्छी प्राइस ले पाएँ। ठीक है बच्चों, ओके। यहाँ पे उन्होंने कुछ एग्जाम्पल दे रखे हैं, एक बार रीड करना चाहो तो रीड कर लेना, कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। अब इन्होंने फार्मिंग उसके बारे में, एनिमल हस्बेंड्री के बारे में कंक्लूजन दे रखा है कि अभी भी प्रोडक्शन थोड़ा सा लो है। ठीक है, मतलब ये कि अगर हम थोड़ा अच्छा काम करें तो प्रोडक्शन हमारा लो है, अगर टेक्नोलॉजी अच्छी हो जाए, ब्रीड अच्छी हो जाए तो हम प्रोडक्शन और ज़्यादा कर सकते हैं, और अगर उधार मिल जाए या हम अपने एनिमल्स की केयर अच्छी कर पाएँ तो काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्शन हम इंक्रीज़ कर सकते हैं। मतलब कुल मिला के उन्होंने बोला कि हाँ अभी स्कोप है इंप्रूवमेंट का काफ़ी ज़्यादा। चलो आई होप बच्चों आपको एनिमल हस्बेंड्री यहाँ पर समझ में आ गया होगा। मैं सिंपल वर्ड्स में समझा देता हूँ, एनिमल हस्बेंड्री आ जाए तो आपको क्या समझाना है, एनिमल हस्बेंड्री क्या होती है, लाइफ स्टॉक से क्या मिलता है, और एम्प्लॉयमेंट मिल रहा है, वुमेन सपोर्ट कर रही हैं, इसके अंदर ऑपरेशन फ्लड एक एग्जांपल है, और लास्ट में क्या लिखते हैं, there is a scope for improvement. चलिए अब बच्चों बात करते हैं किसके बारे में, फिशरीज के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको बताना है फिशरीज क्या होता है। जब अभी हम फिशेस को या एक्वेटिक एनिमल्स को रेज करते हैं for the purpose of meat वगैरह, उसके लिए हम क्या बोलते हैं, फिशरीज बोलते हैं। बच्चों यहाँ पर एक डेटा दे रखा है, आपको याद हो जाए तो अच्छी बात है, ना हो तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। आपको सिंपल सा यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करना है कि हाँ भाई इनका जो कंट्रीब्यूशन है, मतलब एक्सपोर्ट्स में कंट्रीब्यूशन इनलैंड का काफ़ी ज़्यादा है, एक्सपोर्ट का कम है, तो आपको ये थोड़ा बहुत इसके अंदर लिखना पड़ेगा। अगर याद हो जाए तो वेल एंड गुड, नहीं हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पे आपको एक बात और लिखनी है कि इंडिया के अंदर गवर्नमेंट भी जो हो रही है इसके अंदर बजट एलोकेट कर रही है, इसके अंदर पैसा एलोकेट कर रही है, जिससे हम क्या कर सके, डेवलपमेंट कर सके फिशरीज को। अच्छा बच्चों यहाँ पर एक क्वेश्चन बन सकता है, what are the problem of fishing community. तो सबसे पहला क्या है, सब फैमिलीज बहुत पुअर हैं, यहाँ पर बहुत ज़्यादा अंडर एम्प्लॉयमेंट है। तीसरा, इनकी जो इनकम है, अर्निंग है, वो बहुत कम है। इसके अलावा ये दूसरे सेक्टर्स में जा नहीं सकते हैं क्योंकि उनको सिर्फ फिशिंग करना आता है, उनको और कोई स्किल्स इसके अंदर होती नहीं है। बहुत कम पढ़े लिखे लोग हैं, इलिटरेट लोग हैं और लोन में डूबे हुए लोग हैं, मतलब ये क्या है, इंडेटेड है। ओके, यहाँ पर आपको क्या बात करनी है कि यहाँ पर विमेन का जो रोल है वो सबसे ज़्यादा है। आपको परसेंटेज याद करने की ज़रूरत नहीं, लेकिन आप यहाँ पर बोलेंगे यहाँ पर चाहे एक्सपोर्ट हो फिशरी का या फिर इंपोर्ट हो फिशरीज का या फिर इंटरनल मार्केट में हो, इसमें विमेन सबसे ज़्यादा यहाँ पर काम करती हैं और यहाँ पर एसएचजी का ही कॉन्ट्रीब्यूशन यहाँ पर हो रहा है। मैं फिर से रिपीट करता हूँ, फिशेस के बारे में आ जाता हूँ। फिशेस, फिशरी क्या होती है, आपको ये डेफिनेशन करना है। इसमें आपको बताना है कि हाँ भाई काफ़ी ज़्यादा जो प्रोडक्शन है यहाँ पे हम एक्सपोर्ट करने में लगाते हैं। इसके अलावा विमेन का इसमें रोल काफ़ी ज़्यादा है और प्रॉब्लम्स मैंने आपको बता दी। प्रॉब्लम्स मतलब आपको प्रॉब्लम अलग से याद करने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ लोगों का दुख दर्द पता होना चाहिए। मतलब ये पढ़े लिखे लोग नहीं हैं, इनकम कम है, दूसरी जगह जा नहीं सकते, अनएम्प्लॉयड हैं वगैरह वगैरह। चलो कंक्लूजन के बारे में उन्होंने बोल दिया कि हाँ प्रॉब्लम सबसे क्या, ओवर फिशिंग हो रही है, इसको हमको कंट्रोल करने की जरूरत है और वाटर पोल्यूशन को हमको कंट्रोल करने की जरूरत है।
और इसके अलावा हमको क्या करना चाहिए, फिशिंग कम्युनिटी के वेलफेयर के लिए काम करना चाहिए। तो इन्होंने बोल दिया कि यहाँ पर भी इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है। ओके, अब बच्चों तीसरा जो उन्होंने ऑल्टरनेटिव ऑप्शन बताया वो बताया किसके बारे में, हॉर्टिकल्चर के बारे में बताया। अब हॉर्टिकल्चर क्या होता है, हॉर्टिकल्चर एक ब्रांच ऑफ एग्रीकल्चर है जो किससे रिलेटेड होती है, प्लांट कल्टीवेशन होती है। यानी हम प्लांट को रेस कर रहे हैं, ठीक है। प्लांट कैसे हो सकता है, फ्रूट हो सकता है, वेजिटेबल हो सकता है, नट्स, सीड, हर्ब्स, एक दो चार एग्जाम्पल याद कर लेना, अगर हो जाए तो वेल एंड गुड, ठीक है। इसके अलावा इंडिया के अंदर बहुत अलग अलग तरीके के क्या होते हैं, डाइवर्स हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स होते हैं, क्योंकि इंडिया के अंदर अलग अलग तरीके की सॉइल होती है। अच्छा, यहाँ पर आपको बताना है कि यहाँ पर वन मतलब एग्रीकल्चर का, एग्रीकल्चर जो प्रोडक्शन होता है हमारा प्राइमरी सेक्टर का, काफ़ी ज़्यादा वन थर्ड अप्रोक्सीमेटली हम किससे कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, हॉर्टिकल्चर से कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, और ये जीडीपी भी अच्छा खासा कंट्रीब्यूशन दे रहा है। याद हो जाए तो अच्छी बात है, नहीं तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। हॉर्टिकल्चर क्या होता है और इसके अंदर अलग अलग तरीके के क्या होते हैं, रोल होते हैं। अच्छा चीज़ ये आपको इसके अंदर ये बताना है कि हॉर्टिकल्चर का फ़ायदा क्या है। तो हॉर्टिकल्चर का फ़ायदा इन्होंने यहाँ पर ये दे रखा है, पहला बात इंप्लॉयमेंट देता है, दूसरा फूड और न्यूट्रिशन देता है। पहला एम्प्लॉयमेंट देता है क्योंकि हॉर्टिकल्चर में काम करेंगे कमाई होगी, और दूसरा क्योंकि हम प्लांट फूड वेजिटेबल कर रहे हैं तो यहाँ से फूड और न्यूट्रिशन भी हमको मिल जाएगा। ठीक है बच्चों, ओके। अब बच्चों आगे बात करते हैं। आगे इन्होंने काफ़ी ज़्यादा केस दे रखा है कि हॉर्टिकल्चर की वजह से जो हमारी फार्मर्स की जो इकोनॉमिक कंडीशन है काफ़ी इंप्रूव हो गई है, इसका एक बेनिफिट इन्होंने दिया है। पहला देखो उन्होंने क्या बोला, इनकम इंक्रीज होती है, दूसरा फूड सिक्योरिटी मिल जाती है, और तीसरा जो हमारी लोगों की इकोनॉमिक कंडीशन है वो काफ़ी इंप्रूव हुई है। ठीक है बच्चों, ओके। और यहाँ पे वुमेन का भी काफ़ी अच्छा रोल है क्योंकि वुमेन यहाँ पे बहुत ज़्यादा एरिया में काम करती है, जैसे flower flower harvesting, nursery maintenance, इसमें काम वगैरह करती हैं। ओके, अब बच्चों इनको कंक्लूजन क्या दिया कि हॉर्टिकल्चर एक बढ़िया ऑप्शन बनकर आ गया और यहाँ पर इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है। चलो अब बच्चों बात करते हैं एक बारे में आईटी के बारे में। तो बच्चों आईटी वाला क्वेश्चन यहाँ पर बन सकता है, इस बार इसको रीड कर लेना। तो आईटी के बारे में उन्होंने बोला कि आईटी सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए क्या इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। तो देखो आईटी के अंदर उन्होंने बोला कि हम आईटी को यूज़ करके, सॉफ्टवेयर को यूज़ करके हमें पहले से चेक कर सकते हैं कि कौन से एरियाज़ में इनसिक्योरिटी है, मतलब कौन से एरिया में फूड कम होने वाला है, कौन सा एरिया है जो रिस्की है, जिससे वहाँ पर स्टेप्स ले पाएँ। दूसरा, आईटी का पॉजिटिव इंपैक्ट रहा है एग्रीकल्चर में, क्यों? क्योंकि हम उसकी मदद से, टेक्नोलॉजी की मदद से पहले ही चेक कर सकते हैं कौन से प्राइसेस बढ़ने वाले, कम होने वाले हैं, वेदर का क्या रोल है, सॉइल कंडीशंस वगैरह क्या क्या हैं। तीसरा हम ये चेक कर सकते हैं आईटी की मदद से कि हाँ भाई जो लोगों का जो क्रिएटिव पोटेंशियल है वो कितना आगे बढ़ पा रहा है, लोगों की उसकी वो कहते हैं नॉलेज होती है वो एनहेंस होती है। और चौथा इन्होंने यहाँ पे दे रखा है कि यहाँ पर जो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन है वो काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। आई होप बच्चों ये चीज़ आपको क्लियर हो रही होगी। तो ये जनरल आंसर है, आपको आईटी के बारे में बताना है कि आईटी की मदद से हम जो वल्नरेबिलिटी है उसको पता कर सकते हैं, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ सकती हैं, इसके अलावा नॉलेज एनहेंस हो सकती है और हम जो पॉजिटिव इंपैक्ट है एग्रीकल्चर सेक्टर को क्रिएट कर सकते हैं। इसके बाद बच्चों पॉइंट आता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट और ऑर्गेनिक फार्मिंग। बच्चों सस्टेनेबल डेवलपमेंट तो चैप्टर नंबर 9 में शिफ्ट हो गया है, आपको इस चैप्टर के अंदर सिर्फ ऑर्गेनिक फार्मिंग पढ़नी है। ऑर्गेनिक फार्मिंग का मतलब क्या होता है बच्चों, जब हम आ, क्या कहते हैं ऑर्गेनिक ओरिजिन के फर्टिलाइजर यूज़ करते हैं और उससे हम क्या करते हैं अपना आ, क्या कहते हैं प्रोडक्शन करते हैं किसका, अपने एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स का। और इसके अंदर बच्चों हम क्या क्या यूज़ कर लेते हैं, क्रॉप रोटेशन यूज़ कर लेते हैं, कंपेनियन प्लांटिंग मतलब जो होता है बहुत सारे अलग अलग प्लांट्स और अलग अलग प्रोडक्शन एक साथ करते हैं, जिससे क्या होता है पेस्ट कंट्रोल अपने आप हो जाता है और दूसरा ऑर्गेनिक प्रोडक्शन हमारा हो जाता है। ये क्यों करते हैं, इसका फायदा क्या है बच्चों, ये हमारा जो इकोलॉजिकल जो बैलेंस है उसको बैलेंस करने में मदद करता है। अच्छा, अब बच्चों बात करते हैं बेनिफिट्स ऑफ ऑर्गेनिक फार्मिंग, ये बच्चों इंपॉर्टेंट है, और चैलेंजेस ऑफ ऑर्गेनिक फार्मिंग ये भी इंपॉर्टेंट है। बच्चों सबसे पहला जो फॉर्मेट है वो क्या है, ये कॉस्टलियर इनपुट्स का क्या है, थोड़ा सा क्या है आपका वो सब्स्टिट्यूट है, मतलब ये अब महंगे इनपुट्स लेने की जरूरत नहीं है, सस्ते इनपुट से भी काम हो जाएगा। क्या ये चीज़ क्लियर है, मतलब इससे अच्छी इनकम हो जाती है। दूसरा यहाँ पर हम एक्सपोर्ट भी कर पाते हैं। तीसरा इसके अंदर न्यूट्रिशन ज़्यादा होता है, मतलब इसमें केमिकल बहुत कम यूज़ होता है, बिल्कुल यूज़ नहीं होता, तो इससे न्यूट्रिशन जो होता है वो बहुत ज़्यादा यूज़ हो जाता है। प्लस ये लेबर इंटेंसिव है तो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन भी काफ़ी हो सकता है, और ये पेस्टिसाइड फ्री होता है। तो बहुत अच्छे अच्छे बेनिफिट्स यहाँ पर आपने उसको देखने के मिल गए। अब बच्चों चैलेंज क्या है, तो सबसे पहला इसकी अवेयरनेस फार्मर्स के अंदर लेकर आनी पड़ेगी। दूसरा इसमें इंफ्रास्ट्रक्चर की अभी कमी है। तीसरा इसके अंदर प्रोडक्शन होता है, जो आउटपुट होता है वो कम होता है कंपैरेटिवली स्टार्टिंग में, तो इसलिए पहले ईयर में आपको प्रॉफिट उतना ज़्यादा नहीं होगा। इनकी जो लाइफ होती है बच्चों को कम होती है, तो इसको जल्दी सेल होना चाहिए वरना मुश्किल में आ सकते हैं। और लास्ट अभी जो इसकी प्रोडक्शन की जो चॉइसेस हैं, जो ये कह लो जो हमारे पास प्रोडक्ट्स हैं वो काफ़ी कम हैं, तो इसलिए इनमें थोड़ी सी दिक्कत होती है। तो बच्चों और कंक्लूजन में क्या दे रखा है, कंक्लूजन में कुछ नहीं दे रखा है, किसी काम का नहीं है। तो बच्चों इसी के साथ हमारा chapter number 6 rural development complete होता है। तो इसमें ऑर्गेनिक फार्मिंग इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखना ना, आईटी वाला क्वेश्चन एक बार देख लेना, नजर वाली बात नहीं है। अगर आपसे तीनों पूछा जाए, देखो एनिमल हस्बेंड्री, फिशरीज या हॉर्टिकल्चर, तो इसके अंदर आपको देखो सबसे पहले इनकी डेफिनेशन लिखनी है। इससे आपको बताना है इससे क्या क्या फ़ायदा हो रहा है। इससे आपको फ़ायदा बताना है कि इनकम जनरेट हो रही है हॉर्टिकल्चर से या फिशरी से, और उससे आपका क्या कहते हैं न्यूट्रिशन भी हो रहा है, सब कुछ विमेन को एम्पावरमेंट हो रहा है। तो मतलब ये 4-5 पॉइंट है, मैं लिख देता हूँ यहाँ पर। सबसे पहले आपको क्या लिखनी है बच्चों, इसकी डेफिनेशन लिखनी है अगर आ जाए तो। डेफिनेशन के बाद आपको इसके फ़ायदे लिखने हैं। फ़ायदे क्या लिखने हैं, सबसे पहला कि यहाँ पर आपको जो एम्प्लॉयमेंट है वो मिल रहा है। दूसरा आपको जो न्यूट्रिशन है और या जो फूड है वो मिल रहा है। तीसरा यहाँ पर विमेन एम्पावरमेंट का काम हो रहा है। चौथा यहाँ पर आप बोल सकते हो कि जीडीपी में अच्छा खासा कंट्रीब्यूट कर रहा है। और लास्ट में आप एक स्कोप ऑफ इंप्रूवमेंट वाला पॉइंट भी लिख सकते हो। तो बच्चों अच्छा खासा हो जाता है। तो बच्चों इसलिए इसमें डिटेल में याद करने की जरूरत नहीं है। अब फिशरीज के अंदर आपको क्या करनी है, अगर आप याद हो पाए तो फिशरीज की प्रॉब्लम जरूर इस पर ध्यान दे लेना। चलो आई होप बच्चों इसको आप ऐसे लिख पाओगे, ठीक है। और डाइवर्सिफिकेशन बता दिया क्यों करना ज़रूरी है, क्योंकि रिस्की है। इसके अलावा आप सस्टेनेबल लाइवलीहुड ऑप्शन मिल जाता है, कुछ सीज़न में काम मिलता है, कुछ सीज़न में काम नहीं मिलता है, ठीक है। ओके बच्चों, पॉलिसी इंस्ट्रूमेंट वाला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, गवर्नमेंट को इंटरफेयर क्यों करना चाहिए, ओवरऑल ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। मार्केटिंग की डेफिनेशन मैंने आपको बता ही दी।
इसके अलावा critical appraisal of rural banking बच्चों बहुत बार पूछा गया है, और एक्सप्लेन द रोल ऑफ ये, ये बहुत बार पूछा जा चुका है अलग अलग पेपरों में, तो इसलिए इनको एक बार अच्छा खासा फोकस रीडिंग आपको करनी पड़ेगी। इसके अलावा बच्चों चैप्टर में ऐसा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है जो आपको अलग से एफर्ट मारना पड़े, वो आप कर सकते हो। चलो तो बच्चों वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। आई होप आपका चैप्टर नंबर 6 Rural Development हो गया होगा। Tata, bye bye, take care.